हाय फ्रेंड्स, मैं आपकी पूजा Pooja ki rasoi Ghar में आपका स्वागत है। मैं आपके लिए हमेशा नई नई टिप्स एंड ट्रिक्स लाती रहती हूँ। आज भी एकदम नई नई टिप्स एंड ट्रिक्स है। मुझे यकीन है आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। अगर आपको ज़रा सा भी वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें, ज़्यादा से ज़्यादा share करें। घर और किचन का काम होने वाला है आसान। चलिए टिप्स देखते हैं क्या है टिप्स। पहली टिप्स तरबूजे को लेके है। तरबूजा सभी के घर में आ रहा है क्योंकि गर्मियां हैं, गर्मियों में यह मिलता है, यह सीजनी फल है, इसे खाना भी चाहिए, लोग खाते भी हैं। लेकिन जब बच जाता है इस तरह से तो हम फ्रिज में रख देते हैं। फ्रिज में रखने से यह गल जाता है। इसे किस तरह से रखें, कैसे रखें कि ख़राब ना हो। बाहर रखेंगे तो मक्खी लगेगी। मैं आपको एक ऐसी टिप्स बताती हूँ, या बच जाए तो आप कैसे रख सकते हैं। अगर आपके पास फॉइल पेपर तो उसे रख सकते हैं, नहीं है तो इस तरह से पॉलीथीन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि सभी घर में पॉलीथीन मिल जाती है लेकिन फॉइल पेपर नहीं मिलता है। कुछ जगह में फॉइल पेपर भी नहीं मिल पाता है। तो आप क्या करें, इस तरह से पॉलीथीन लेके इसे इस तरह से पैक कर दें। इस तरह से करके आप फ्रिज में रखेंगे तो यह गलेगा नहीं, बाहर रखेंगे तो मक्खी या मच्छर कुछ भी नहीं लगेंगे इस पर, गंदगी भी नहीं होगी, आप आसानी से दोबारा इसे खा सकते हैं। कमाल की टिप्स है, आपको ज़रूर पसंद आएगी। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। देखिए इस तरह से मैसेज सभी के घर में मिल जाता है या इस तरह से काम करने के बाद पड़ा ही रहता है। इसे आप दोबारा कैसे यूज़ कर सकते हैं, देखिए घर में इस तरह से चम्मच सभी के घर में फैले रहते हैं इधर उधर। आप चाहें तो इसमें देखिए इस तरह से डाल के बहुत ही अच्छा नज़र बना सकते हैं। बहुत ही काम की टिप्स है, आपके बहुत ही काम आने वाली है। इस तरह से आप कुछ भी इसमें डाल के आसानी से टांग सकते हैं। देखिए इस तरह से मैं आपको टांग के दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छा नज़र बन जाता है, आपके बहुत ही काम आने वाला है। देखिए कितने अच्छा लग रहा है देखने में भी, और चम्मच भी सब सेफ हो गए हैं। यह टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। अगली टिप्स सब्जी को लेके है। सब्जी सभी के घर में बनती है, रसे वाली सब्जी हो या सूखी सब्जी हो, कभी इसमें नमक तेज हो जाता है तो आप क्या करें, सूखी सब्जी के लिए भी मैं बताऊंगी, पहले रसेदार का मैं बता देती हूँ। इस तरह से आटा की गोली आप बना लीजिए, रसेदार सब्जी है तो इस तरह से गोली बना के इसमें डाल दीजिए और थोड़ी देर इसे खौला लीजिए। खौलाने के बाद आप गैस बंद कर दीजिएगा, पहले चला लेते हैं, गैस बंद करके आप छोड़ दीजिए। उसके बाद आप इसे निकाल सकते हैं। इसे निकाल लेंगे तो आपकी सब्जी का स्वाद बढ़ जाएगा और आपकी सब्जी का नमक कम हो जाएगा। अगर सूखी सब्जी में नमक तेज हो जाए तब क्या करेंगे आप, तो आप थोड़ा सा नींबू डाल देंगे। नींबू डालने से नमक कम हो जाएगा। नींबू नहीं है तो दही भी आप डाल सकते हैं। दही डाल के उसे गर्म कर लें, नींबू डाल के उसे गर्म कर सकते हैं। देखिए अब यह गोली हो चुकी है, अब इसे हम निकाल देंगे और अब सब्जी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी स्वाद आ जाएगा, नमक आपका कम हो जाएगा। यह टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें।
इसे हम अड़हुल का फूल कहते हैं। आपको वहाँ क्या कहा जाता है या कई नामों से जाना जाता है फूल। यह बहुत ही सुंदर फूल होता है। हम इसे पूजा में इस्तेमाल करते हैं। यह सौंदर्य के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। अगर आप इसे पूजा में चढ़ाते हैं तो यह बच जाता है, उसके बाद आप इसका दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आप फेस पैक बना सकते हैं। इससे फेस पैक लगाने से बहुत ही त्वचा में फ़र्क आता है, काली त्वचा भी गोरी होने लगती है, दाग धब्बे सब खत्म हो जाते हैं। देखिए मैंने फूल को इस तरह से सुखा दिया है। जो आपने देखा सामने अड़हुल फूल ताज़ा है, वही ये सूखा हुआ। इसे सिर्फ मैंने रूम में रख दिया था, यह हवा से ही सूख गया है। इसे आप मिक्सी में पीस लें। इसे पीसने के बाद यह पाउडर हो जाता है, उसे आप चेहरे पे लगा सकते हैं। कैसे लगाएं, या आपके पास चंदन पाउडर हो, चंदन पाउडर जो आता है फेस पैक के लिए, या मुल्तानी मिट्टी, उसमें मिला के चेहरे पे लगा लें। जब यह सूख जाए तब इसे आप सादे पानी से धो सकते हैं। यह बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, चेहरे को गोरा बनाता है, दाग धब्बे दूर करता है, बहुत ही आसानी से मिल जाता है। यह कमाल की टिप्स है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर फूल है। इससे मैं तेल भी बनाती हूँ, इससे बहुत ही अच्छा तेल बनता है। मैंने एक वीडियो में इसमें बताया भी है इसका तेल कैसे बनाना है। पहले आप फेस पैक लगाएं और उसके बाद तेल वाला भी वीडियो देख सकते हैं, उससे बाल नहीं झड़ते हैं। मुझे यकीन है यह टिप्स आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। कांच की कटोरी या स्टील की कटोरी जो भी आपके पास हो उसे ले लीजिए। न्यूज़पेपर मैंने लिया है, इसे पहले फाड़ लेते हैं। बहुत ही कमाल की टिप्स है, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। इस तरह से फोल्ड कर लीजिए। आप इस तरह से भी फ्रिज में रख सकते हैं। मैं दो तरीका आपको बता रही हूँ। इस तरह से भी रख सकते हैं फ्रिज में, और इस तरह से पेपर को मोड़ के थोड़ा सा पानी डाल लें। इस तरह से इसे भिगो लेना है। देखिए मैंने इसे गीला कर लिया है पानी से और पानी फेंक दिया है। आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ पेपर को गीला कर लेना है। चलिए फ्रिज की तरफ चलते हैं। अब इसमें एक किनारे रख देते हैं। जो बहुत ही गंदी स्मेल आती है फ्रिज से वह नहीं आएगी, या कुछ दिनों से फ्रिज बंद है वह बदबू दे रहा है तो भी नहीं आएगी। आप इस तरह से रख देंगे तो या दूध में रखते हैं या मलाई रखते हैं, कुछ भी रखते हैं, अजीब सी स्मेल आती है, तब आप इस तरह से कर सकते हैं। या दो से तीन दिन में इस तरह से बना के आप अपने फ्रिज में रख देंगे तो फ्रिज से बिल्कुल स्मेल नहीं आएगी। बहुत ही कमाल की टिप्स है। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। मटर को लेके है। मटर हो या चना हो या काबुली चना हो या राजमा हो, हम फुलोना भूल जाते हैं। सोचते हैं कि चलिए रात में फुलो देंगे, फिर भूल जाते हैं। अब क्या करें, बहुत ही कमाल की टिप्स मैं आपको बताने जा रही हूँ। आप तुरंत ही मटर फुलो लेंगे या चना या राजमा, कुछ भी, कुछ ही समय में यह तैयार हो जाएगा। देखिए इस तरह से आप ले लीजिए एक हॉट पॉट, उसमें डाल देना है मटर को। जो भी आप ले रहे हैं, मटर, चना या राजमा, उसमें इस तरह से डाल देना है।
अब इसमें डालेंगे एकदम गर्म पानी। एकदम गर्म पानी चाहिए। देखिए इस तरह से डाल देना है, पूरा एकदम डूब जाना। पानी को एकदम ऊपर तक रखना है, यानी पूरा डूबा होना चाहिए। पानी कम मत रखिएगा, नहीं तो ऐसा होगा कुछ फूलेगा कुछ नहीं फूलेगा। पानी अधिक होना चाहिए। अब इसे अच्छी तरह मिला देते हैं ऊपर नीचे। अब इसे ढक के छोड़ देंगे। एक घंटे में आप देखेंगे बहुत ही कमाल का यह फूल जाता है। जो रात भर में हम फुलोते हैं वह एक घंटे में ही फूल जाएगा। आप किसी भी बर्तन में फुलो सकते हैं। एक घंटा हो गया है, चलिए देखते हैं यह फूला है या नहीं। देखिए आपके सामने ही है, यह फूल चुका है। देखिए एकदम आसानी से यह फूल जाता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए तो मेरे चैनल को Subscribe करें। Subscribe के नीचे घंटी है यानी बेल आइकन, उसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको नया नया वीडियो देखने को मिले। मेरे चैनल पे वेज नॉन वेज दोनों रेसिपी है खाने की और सफाई पे अनेक वीडियो है और कमाल की kitchen tips भी है, जो आपको देखना है मेरे चैनल पे आके देख सकते हैं। ये देखिए मटर फूल चुके हैं। इस तरह से आप चना मटर कुछ भी फुलो सकते हैं। देखिए मैंने चना भी फुलोया है। बहुत ही कमाल की टिप्स है, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। आप मेरा वीडियो किस देश, किस प्रदेश और किस सिटी से देख रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताएं ताकि मैं आपका thanks बोल सकूं। वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फैमिली दोस्तों में। अब मैं नई नई टिप्स के साथ फिर मिलूँगी आपको। आप इसी तरह हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, मेरा वीडियो देखते रहें और Subscribe और Like करना बिल्कुल ना भूलें। बाय।